एक पेशेंट को चूहों का जबरदस्त डर लगता था, है ना।
ओके।
उसको बड़ा आश्चर्य होता था कि इतना डर मुझे क्यों लग रहा है, है ना। वो कईयों को कहा कि मेरी ट्रीटमेंट करो, ट्रीटमेंट करो, लेकिन वो दर्द, वो जो पे, जो फियर था ना, वो नहीं जाता था।
जी।
फिर किसी ने कहा कि हो सकता है कि आपका कोई ये पास्ट लाइफ का फियर है।
ओके।
तो जब भी कोई ये पास्ट लाइफ regression वाले के पास गया तो शुरू में कुछ सेशंस में तो कुछ नहीं हुआ, फिर सात आठ सेशन के बाद एक बार वो स्टेट में गया तो उसे याद आया कि अभी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही है, है ना, मैं बेल्जियम में हूँ, मैं एक सोल्जर हूँ, है ना, अभी मैं लड़ रहा हूँ, है ना, मुझे बुलेट्स लग रही है और है ना, मेरी डेथ हो रही है ना, और ऑल्दो मैं मरा नहीं, मैं अनकॉन्शियस ही हुआ हूँ, परंतु दुश्मनों ने सोचा कि मेरी डेथ हो गई है तो मेरी बॉडी को भी और डेड बॉडी के साथ फेंक दिया गया और वहां चूहों ने काट के मेरी डेथ हुई।
जी। ओके। ओके। ओह! ओह! ओके।
वो एक तरीका होता है जब भी ये करते हैं ना पास्ट लाइफ regression, कि जब व्यक्ति चला जाता है उस स्टेट में, तब एक उसको कुछ तो सिग्नल्स दे करके कहते उस लाइफ में आप जाओ कि जहां इससे कुछ संबंध है, जो आपके प्रेजेंट सिम्टम्स है उससे रिलेशन हो, उस बर्थ में आप जाएंगे।
ओके। उससे कनेक्टिविटी। बिल्कुल।
और जो लोग मतलब सचमुच उससे रिलेटेड होते, या तो जिसको कहे कि जो सजेस्टिबल है, जो ना आपके सजेशंस को पूरा हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट कर रहे, तो वो स्टेट में जाते।
जी। जी।
मैं आपको और एक किस्सा भी बताऊंगा।
जी। जी।
तो है ना, तब वो जैसे वहां चला गया और फिर वो जो थेरेपिस्ट थे ना, उन्होंने भी पूरा ढूंढने की कोशिश की कि ये सचमुच ऐसे ही तो नहीं है, उसने जो कुछ भी बताया था कि मैं सोल्जर हूँ, मेरा नाम क्या है, कैसे डेथ हुई, वो पूरा उसने ढूंढने की कोशिश की तो सचमुच सच निकला।
ओके। वाओ!
और दूसरी एक बात जो इम्पोर्टेंट है कि इसके बाद है ना उसका वो फियर चला गया।
अच्छा।
फियर ऑफ रैट्स जो था, चूहों का जो डर था उसका, वो डर चला गया।
वो चला गया। बिकॉज़ कहीं न कहीं आत्मा ने उसे एक्सेप्ट कर लिया कि ये मेरी पास्ट में एक मेमोरी रह चुकी है और ये मेमोरी अभी मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती because it is my past.
हम्म
तो वो आत
ये तो इस, ये आप बोलते भी सही हो। दूसरा एक ऐसा होता है, कहते हैं कि जो मेमोरी कॉन्शियसनेस में थी ना, वो बाहर आ गई।
जी। ओह!
अब अब तक वो अंदर में थी, वो बाहर आ गई।
जी। ये मैंने एक चीज़ बहुत नोटिस की है भाई जी, कि जब भी हम अ, कोई कोई स्पेसिफिक थॉट को अगर आपके माइंड में चल रहा है कई बार ऐसा होता है कि हमारे मन में मेरे साथ ऐसा बहुत बार होता है कि मैं सोचती हूँ कि पता नहीं क्यों अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन अंदर कुछ तो चल रहा है जो पता नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
कुछ तो ऐसे इमोशंस रहते हैं जो पता नहीं है हमको कि क्यों और फिर हमको लगता है कि आज अच्छा नहीं लग रहा, आज मन अच्छा नहीं लग रहा, आज कुछ करने का मन नहीं कर रहा।
हाँ हाँ हम्म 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 हम्म
आलस नहीं, लेकिन वो सच में लगता है।
लग रहा है।
लेकिन जैसे ही हम अंदर जाकर के 2 मिनट अगर शांति से रहते हैं और हम अपने आप से पूछते हैं कि भई क्या प्रॉब्लम है?
हम्म हम्म।
तो फिर जो आंसर आता है, जैसे ही लाइट पड़ती है उस थॉट के ऊपर, तो वो सबड्यूड हो जाता है।
हाँ, और मालूम पड़ मालूम पड़ जाए आपको कि भी क्यों वो, वो सपोज कि भाई पापा ने मेरे को ऐसा बोल दिया इसलिए मेरा मूड ऑफ हो गया है।
क्यों? एग्ज़ैक्टली। बिल्कुल, वो हमको पता ही नहीं चलता कई बार कि
हाँ हाँ, और उस पर आप वर्क करो कि भाई कोई बात नहीं, तो बोला मेरे अच्छे के लिए बोला, ऐसा कुछ भी, और वो क्लैरिफाई हो जाए तब भी खत्म हो जाएगा, है ना।
जी।
हाँ हाँ हाँ।
सो ट्रू, सो ट्रू।
तो और दूसरा देखो, मैं, मेरा एक रियल एग्जाम्पल है कि ये लड़की भी कईयों के पास पहले भी गई थी, है ना, कईयों से ट्रीटमेंट ली, उसका स्पेसिफिक था।
हाँ जी। जी। हुँ।
बोलती थी बचपन से उसकी माँ ने जब बोला कि ये ना कहीं कंस्ट्रक्शन साइट चलती हो ना, कहीं बिल्डिंग बन रहा है, वहां से ले जाऊं तो उसको टेरिबल डर है
जी। हाँ जी। जी। ओह!
कि वहां से वो जाएगी नहीं। हम गाड़ी में भी जा रहे हैं तो एकदम डरेगी, बोलेगी नहीं गाड़ी रोको मेरे को उतरने दो, ऐसा कुछ। तो फिर उसके और भी इश्यूज थे।
हुँ। जी।
तो फिर जब मेरे पास आए उन्होंने कहा कि भी हमको ये Past life करना है,
जी।
और शायद सेकंड सेशन में हुआ। वो सेकंड सेशन में जब उसको कहा ना कि आप उस बर्थ में जाएंगे कि जहां इसका कुछ तो रिलेशन है ना, तो उसको उतना ज्यादा नहीं याद आया, पर उतना ही उसको याद आया कि मेरी डेथ कैसे हुई।
जी।
कहते कि जैसे नहीं कुछ बहुत कुछ गिरा हुआ है, बिल्डिंग गिर गया है और इसके नीचे मैं दबी हुई हूँ।
डेब्री ओके, ओके।
हाँ, बार बार है ना उसको वो आता था। सेकंड टाइम भी किया, थर्ड टाइम भी किया, और इसमें भी यही लगा कि जब ये हुआ ना तो उसका वो डर चला गया, वो उसको इजीली फिर फेस करने लगी।
हुँ। हुँ।
और भी उसके कई इश्यूज थे वो भी खत्म हुए। भले हमने पूरी थेरापी की, ऐसा नहीं कि एक ही चीज, जैसे मैं जनरली इतना ही नहीं है, मैं आमतौर पर तो ये बोलता हूँ कि पूरा साइकोथेरेपी करना है, वो तो जिसको पेशेंट को खुद को इंटरेस्ट है, और फिर हम थोड़ा सा इसमें एफर्ट करते हैं, क्योंकि हर व्यक्ति का जैसे मैंने कहा नहीं होता है, और जब पेशेंट बोलता है तो, तो उसी एक व्यक्ति को ही हमें रिजल्ट देना है।
जी। जी, जी। बिल्कुल। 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 ट्रू।
यहाँ तो सिर्फ मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ना एक आत्मा के अस्तित्व का यह भी एक प्रमाण है, है ना, एक एविडेंस है।
जी।
और ये सब चीजों को मिला करके भी सबसे इंपॉर्टेंट तो मैं यह कहूंगा कि प्रैक्टिस करने में तो कोई हानि नहीं है, क्योंकि हम कोई अंधश्रद्धा तो कर नहीं रहे, है ना।
बिल्कुल। बिल्कुल।
समझो ऐसा कुछ है कि हम कुछ ऐसा कर रहे हैं कि जिसमें आपको नुकसान होगा, आगे चल के आपने टाइम वेस्ट कर दिया, ऐसा तो है ही नहीं।
बिल्कुल।
कि जो भी आत्मिक स्मृति की प्रैक्टिस है ना, जो एफर्मेशन है, वो सारे पॉजिटिव एफर्मेशन ही है।
बिल्कुल।
जैसे उदाहरण के रूप में कि मैं आत्मा शांत स्वरूप हूं, तो पॉजिटिव एफर्मेशन ही है।
जी।
हो सकता है कि भी कोई कहे आत्मा नहीं चाहिए तो कोई ऐसे देगा कि मैं शांत हूं,
हम्म।
परंतु यहाँ बेनिफिट क्या है पता है?
जी।
इवन मैंने खुद अभ्यास किया है
हाँ जी।
कि जब इसको सोच के हम सोचते हैं तो वो एक फेथ फैक्टर पावरफुल होता है
किस चीज़ में फेथ?
कि नहीं, I am, I am really soul.
अच्छा, ओके।
मैं सिर्फ अपने आप को बोल नहीं रहा हूं कि मैं शांत हूं, I am, I am really peaceful ऐसे।